इस समय जहां एक और बहुत बड़ी संख्या में लोग कोरोना वारस के संक्रमण के बाद स्वस्थ हो रहे हैं तो दूसरी और इस संक्रमण के खिलाफ वैक्सिनेशन का अभियान भी काफी तेजी पर है ऐसे में हमारे पास बहुत सारे लोग फोन करके यह पूछ रहे हैं कि सं और दूसरी सेड्यूल्ड डेट के बीच में संक्रमित हो गए हैं तो वैक्सिन की दूसरी डोज कब लगवानी चाहिए आईए जानते हैं एक्सपर्ट बाड़ीस की इसके बारे में क्या रहा है कोरोना वारस के संक्रमण के बाद हमारे अंदर इसके प्रत निचरल इम्यू साथ युनाटेट स्टेट सेंटरल फार डिजीस कंट्रोल के अंसार संक्रमर्स से स्वस्थ होने के तीन महिने बाद वैक्सिन लगवाना चाहिए हमारे यहां एंटी एजी आई अर्थास नेशनल टेक्निकल एडवाईजरी ग्रूप आन इम्मुनाजेशन की रिशेंट गा अर्थम यानि कि छे महिने से मेल खाती हैं जिन लोगो अभी तक कोई संक्रमट नहीं हुआ है उनको एंटी एजी आई ने अपनी रिसेंट गाइडलाइन में कोवी सिल वैक्सिन की दोनों डोज के बीच का अंतराल बढ़ाकर 12 से 16 हफते कर दिया है जबकि को वैक्सिन के ल दोज कब लगो हैं एक्सपर्स की राय के अंसार संक्रमट से स्वस्थ होने के बाद कोवी सिल वैक्सिन के लिए यह एंतराल 8 से 12 हफते का होना चाहिए और को वैक्सिन के लिए यह एंतराल 4 हफते का होना चाहिए यहां पर यह बात ध्यान देने वाली है कि दोनों वैक्सि के लिए पहली और दूसरी वैक्सीन की डोस देने के लिए निर्धारिच किया गया है यानि कि कोवी शिल्ड वैक्सीन के लिए बारह हफ्ते और को वैक्सीन के लिए चार हफ्ते WHO के निर्देसा अंसार वैक्सीन की उपलब्दिता में देरी होने पर इस समय अंतराल को 6 महिने तक बढ़ाया जा सकता है क्योंकि संक्रमण के बाद लगभग 6 महिने तक इसके खिलाफ नेचुरल इम्मिन्टी रहती है रिसेंट गार्डलाइन में गरभवती तथा दूद पिलाने वाली महिनाओं को भी वैक्सीन लेने के लिए रिकमेंट किया गया है हरदय के रोगी तथा इम्मिनो कंप्रमाइज पेशेंट भी कुछ साउधावनिया के साथ वैक्सीन ले सकते हैं जिन लोगों को पहली डोज के बाद एनाफ एलेक्टिक रियक्सन्स हुई है उनको दूसरी डोज बिलकुल नहीं लेनी है सीवियर लाइफ थ्रेट्निंग एलर्जिक रियक्सन्स को एनाफ एलेक्टिक रियक्सन्स कहते हैं वैक्सीन की जो ब्रांट पहली डोज में लगाई गई है उसी ब्रांट का उपयोग दूसरी डोज में होना चाहिए इस मेसेज को ज़्यादस ज़्याद लोगों में सेयर करें जिससे वैक्सिनेशन समंधित इन महत्पूर्ण सवालों के जवाब उन लोगों को मिल सकें थैंक थैंक्स पार वाचिं इस वीडियो